Hi guys, welcome to VR Mathematics adda. तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। आप चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। तो गाइज आज हम पढ़ने वाले हैं डिफरेंशिएशन ऑफ Parametric फंक्शन। तो सबसे पहला ये सवाल खड़ा होता है कि सर Parametric फंक्शन है क्या। तो गाइज अगर मैं ऐसा बोलूँ कि x को और y को दोनों फंक्शन को हम अलग-अलग किसी भी एक पैरामीटर t के रिस्पेक्ट में मेजर करें, मेरे कहने का मतलब है कि d x by d t और d y by d t अगर अलग-अलग निकाला जाए तो ऐसे फंक्शन को हम कहते हैं Parametric फंक्शन। तो चलिए और डिटेल में सीखते हैं कि अगर हमें, अ, x is equal to कुछ भी एफ टी दिया हुआ है तो हम निकालेंगे, अ, d x by d t, और हमें दिया हुआ है y is equal to g t तो हम निकालेंगे d y by d t. अगर गाइज आपको d y by d x निकालना है तो ऑब्वियसली हम क्या करेंगे, इन दोनों फंक्शन को डिवाइड कर देंगे। तो डिवाइड करने पे जो भी आएगा अपना d y by d x मिल जाएगा। और यहाँ पे टी अपना क्या है, एक पैरामीटर है एक्स और वाई में चेंज को मेज़र करने का। तो चलिए कुछ एग्जाम्पल को लेते हैं और डिटेल में सीखते हैं इस बात को। सपोज कीजिए कि आपको x is equal to a cos theta and y is equal to b sine theta दिया हो और फाइंड करना हो d y by d x. तो हम क्या करेंगे, x को थीटा के रिस्पेक्ट में मेजर करेंगे, मतलब d x by d theta. अब यहाँ पे a कांस्टेंट है तो बाहर रहेगा और कॉस थीटा का डिफरेंशिएशन माइनस साइन थीटा, और y is equal to b sine theta है तो b कांस्टेंट है ये बाहर रहेगा और कॉस थीटा का डिफरेंस साइन थीटा का डिफरेंशिएशन कॉस थीटा। तो गाइज इस तरह से d x by d theta and d y by d theta आ जाएगा। अब जब दोनों को हम डिवाइड करेंगे तो जो भी अपना रिजल्ट आएगा वह d y by d x दे देगा। तो ये बिल्कुल आसान है। अ, ज़रूरी क्या है कि आपको जो भी मैं पीछे पढ़ा दिया हूँ वो आना चाहिए। तो गाइज़ इसके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट, अ, पार्ट जो है वो Chain Rule है। तो, अ, डिफरेंशिएशन का एक प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, तो आप, अ, Part-1 टू 5 तो बिल्कुल भी देखना ना भूलें, और अगर ये आप देख लेते हैं तो आपका बेस काफ़ी स्ट्रांग हो जाएगा। चलिए एक, अ, नेक्स्ट प्रॉब्लम को लेते हैं और, अ, अच्छे से सीखने का कोशिश करते हैं कि अगर x is equal to two cos square theta and y is equal to two sine square theta given है और हमें फाइंड करना है d y by d x. हम क्या करेंगे, हम, अ, डी, अ, चूँकि ये थीटा के रिस्पेक्ट में वेरी कर रहा है तो x d x by d theta निकालेंगे।
गाइज ये टू कांस्टेंट है तो बाहर रहेगा, लेकिन कॉस स्क्वायर थीटा का डिफ्रेंसिएशन कैसे निकलेगा? तो इसका डिफ्रेंसिएशन निकलेगा Chain Rule से। स्टार्टिंग में इसे हम x to the power n की तरह सोचेंगे तो ये टू कॉस थीटा हो जाएगा। अब क्या करना पड़ेगा हमें, हमें कॉस थीटा को फिर से डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। तो गाइज अगर आपको Chain Rule याद होगा तो मैंने वहाँ पे ट्रिक बताया था कि पूरे फंक्शन को एक बार में सोचना है, फिर अंदर वाले पार्ट को सोचना है। तो इस तरह से ये क्या मिल जाएगा, d x by d theta का value four cos theta minus sine theta मिल जाएगा। आगे बढ़ेंगे और y is equal to given है two sine square theta. Same way में इसका भी डिफ्रेंसिएशन किया जाएगा, क्योंकि टू कांस्टेंट है तो बाहर रहेगा और साइन स्क्वायर थीटा का डिफ्रेंसिएशन Chain Rule लगाएंगे और x to the power n की तरह सोचेंगे तो ये two sine theta into d theta by d sine theta by d theta हो जाएगा। और d y by d theta हमें क्या मिलेगा, four sine theta cos theta. तो गाइज नेक्स्ट जो प्रोसेस है आपको पता है कि इन दोनों को मिलने के बाद हमें डिवाइड करना होता है। तो हम d y by d theta by d x by d theta जैसे ही करेंगे हमें d y by d x का वैल्यू मिल जाएगा। तो ये फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा, ये साइन से साइन कैंसिल हो जाएगा, कोस से कोस कैंसिल होगा और माइनस वन रिजल्ट बन जाएगा। तो गाइस इस प्रॉब्लम में जो अक्सर मैंने देखा है स्टूडेंट मिस्टेक कर जाते हैं कि वो Chain Rule लगाना भूल जाते हैं, जो कि एक बेसिक बात है, आपको आना ही चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और एक और क्वेश्चन लेते हैं जो आपके लिए मैंने होमवर्क छोड़ा है। होमवर्क जैसे ही मैं बोलता हूँ आपके दिमाग में ये बात तो आता ही होगा कि आपको कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करना है ताकि मैं आपको अपने वीडियो में ज़रूर शामिल कर सकूँ। तो गाइज़ आपको ये ट्राई करना है, आप वीडियो को इमीडिएटली पॉज कीजिए और दो मिनट ट्राई कीजिए। अगर आपसे बन जाता है तो आप कमेंट करके आंसर ज़रूर बताइए। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक और प्रॉब्लम को सीखते हैं कि अगर आपको ऐसा दिया हो x is equal to a one minus t square by one plus t square and y is equal to two b t one plus t square. हमें क्या करना है, हमें d y by d x का वैल्यू निकालना है। तो गाइज ऑब्वियसली जो फर्स्ट हम काम करेंगे वो d x by d t निकालेंगे और ये आपको दिख रहा होगा कि u by we के फॉर्म में है और इसका फार्मूला मैंने क्या बताया था कि v को बाहर रखना है, u को डिफ्रेंशिएट माइनस u को बाहर, v को डिफ्रेंशिएट बाई we square करना है। तो सेम लॉजिक को अप्लाई करेंगे कि यहाँ पे देख रहे हैं आप कि मैंने v को बाहर रखा है, u को डिफ्रेंशिएट किया, फिर u को बाहर और v को डिफ्रेंशिएट किया बाई v का होल स्क्वायर। यहाँ पे स्क्वायर छूट गया है गाइस, ये आप करेक्ट कर लेंगे, यहाँ पे स्क्वायर आ जाएगा। अब क्या है कि आ, जस्ट डिफ्रेंशिएट करेंगे तो वन माइनस टी स्क्वायर का डिफ्रेंसिएशन तो आपको पता ही है कि माइनस टू टी आएगा और वन प्लस टी स्क्वायर का डिफ्रेंसिएशन प्लस टू टी आएगा। फिर जस्ट इसको सोल्व करेंगे, ये सिंपल मैथमेटिक्स है, आपको सोल्व कर लेना है। तो ये d x by d t का value minus four a t by one plus t square का होल स्क्वायर आ जाएगा। अब जो नेक्स्ट प्रोसेस है वह है y का वैल्यू यूज करके और d y by d t निकालना। अब सेम चीज़ यहाँ भी u और v फॉर्म में है तो हम टू बी को बाहर रखेंगे क्योंकि ये कांस्टेंट है और इसे डिफ्रेंशिएट करेंगे और इसे भी सोल्व करने के बाद d y by d t क्या जाएगा, two b one minus t square by one plus t square का होल स्क्वायर। अब जो नेक्स्ट प्रोसेस है गाइज, इन दोनों को डिवाइड करना और जस्ट आपको डिवाइड करके रीअरेंज करना है और d y by d x का वैल्यू मिल जाएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रॉब्लम को देखते हैं। ये काफ़ी अच्छा प्रॉब्लम है, इसमें काफ़ी आपको ध्यान से पेशेंसफुली सोल्व करना होता है। तो अपने पास x is equal to है e to the power theta और ब्रैकेट में two sine theta plus sine two theta और y is equal to e to the power theta और ब्रैकेट में है two cos theta plus cos two theta. हमें फाइंड क्या करना है, d y by d x. तो गाइज पहला जो अपना स्टेप होगा वह x को थीटा के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो आपको इसे u इंटू we के फॉर्म में एक्सप्रेस करना होगा, डिफ्रेंशिएट करना होगा। तो ये आपको रूल पता है कि u को बाहर रखते हैं, d को v को डिफ्रेंशिएट करते हैं और प्लस v को बाहर रखते हैं और u को डिफ्रेंशिएट करते हैं। तो इसी वे में इसको u भी की तरह हम रिप्रेजेंट करेंगे और u को बाहर रखा गया, v को डिफ्रेंशिएट, फिर v को बाहर रखा गया, u को डिफ्रेंशिएट। और ये सिंपल डिफ्रेंशिएशन है, आपको पता ही है कि टू साइन थीटा का डिफ्रेंशिएशन टू कॉस थीटा और साइन टू थीटा का differentiation two cos two theta हो जाएगा और e to the power theta का differentiation e to the power theta ही रह जाएगा। गाइस इसको जब हम e to the power e to the power theta और e to the power theta अगर दोनों जगह से कॉमन ले ले तो ये फाइनली कुछ ऐसा दिखेगा। अब क्या है, y का वैल्यू हमें गिवन है, सेम वे में यहाँ भी इसे हम u मान लेंगे और इस पूरे को भी डिफ्रेंशिएट करेंगे। U को बाहर रखा गया, v का डिफ्रेंशिएशन प्लस v को बाहर और u का डिफ्रेंशिएशन। फिर क्या करेंगे, e to the power theta और e to the power theta को यहाँ पे कॉमन लेंगे और ये चीज़ हमें dy by d theta मिल जाएगा। अब dy by d x निकालने के लिए दोनों को हमें डिवाइड करना होगा। जस्ट आप डिवाइड कीजिएगा तो आपको कुछ इस तरह से ये रिजल्ट मिल जाएगा। चलिए गाइज आपके लिए एक और क्वेश्चन मैं होमवर्क दिया हूँ कि x is equal to a cos theta plus theta sine theta और y is equal to a sine theta minus theta cos theta. आपको dy by D x निकालना है और निकाल के कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करना है। तो इमीडिएटली आप वीडियो को पॉज कीजिए, पॉज करके और कोशिश कीजिए सॉल्व करने का। अगर आपसे सॉल्व नहीं भी हो पा रहा हो तो कमेंट करके बताइए, मैं अगले वीडियो में ज़रूर शामिल करूँगा। और अगर आप सॉल्व कर पा रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, आप आंसर को कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, एक और क्वेश्चन को लेते हैं। X is equal to e to the power theta under bracket theta plus one by theta और y is equal to e to the power minus theta under bracket theta minus one by theta. हमें फाइंड क्या करना है, हमें फाइंड करना है dy by d x. तो guys x is equal to e to the power theta given है, तो हम क्या करेंगे, जस्ट इसे u into we वाला फॉर्म में अप्लाई करेंगे। ये फॉर्म क्या बोलता था, ये बोलता था कि u को बाहर रखिए v का डिफ्रेंसिएशन और v को बाहर रखिए और u का डिफ्रेंसिएशन और बीच में प्लस का साइन। तो सेम चीज़ हम अप्लाई कर देंगे और आपको पता है कि वन बाई एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या हो जाता है, ये हो जाता है minus one by x square. ये बिल्कुल आपको याद होना चाहिए। तो अगर इसी चीज़ को अप्लाई किया जाए तो सेम वे में वन बाई थीटा का डिफ्रेंसिएशन क्या हो जाएगा, minus one by theta square. यहाँ भी सेम चीज़ को अप्लाई करेंगे और just e to the power theta को आपको कॉमन ले लेना है, ब्रैकेट में कुछ इस तरह से मिल जाएगा। अब guys y is equal to हमें गिवन है e to the power minus theta और ब्रैकेट के अंदर है theta minus one by theta. Same way में u into we वाला अप्लाई करके आपको डिफ्रेंशिएट करना है और डिफ्रेंशिएट करके ये भी आपको dy by D theta मिल जाएगा। और जैसे ही मिलेगा आपको पता है आपको क्या करना है, दोनों को डिवाइड कर देना है। जैसे ही आप दोनों को डिवाइड कीजिएगा आपको dy by D x मिल जाएगा। तो गाइज एक और क्वेश्चन जो कि मैं आपके लिए होमवर्क छोड़ूंगा, x is equal to a cos t plus log t log tan t by three and y is equal to sine t. आपको फाइंड करना है dy by D x और कमेंट सेक्शन में इसका आंसर भी कमेंट करना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और एक काफ़ी अच्छा सवाल है जो मैं आपके लिए लिया हूँ। एक्चुअली इस सवाल को देखने के बाद ऐसा लगता है कि ये Parametric का सवाल है और सॉरी ये इम्प्लिसिट फंक्शन का सवाल है, लेकिन गाइज ये इम्प्लिसिट फंक्शन का सवाल बिल्कुल नहीं है, ये Parametric का ही सवाल है और कुछ मैथमेटिक्स के बेसिक चीज़ों से हम इसे सॉल्व कर लेंगे। तो सवाल क्या है कि x square plus y square is equal to one minus t minus one by t and x to the power four plus y to the power four is equal to t square plus one by t square. अब हमें ये शो करना है कि x cube y d y by d x is equal to one है। सबसे पहले हम इस चीज़ को उठाएंगे, x square plus y square is equal to t minus one by t को दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे। अब जैसे ही स्क्वायर कीजिएगा, ये ए प्लस बी के होल स्क्वायर जैसा है, तो a, a square plus b square plus two a b में इसे ब्रेक करेंगे और इसे भी आप ब्रेक कीजिएगा, टी से टी कैंसिल होगा और ये कुछ इस तरह से आ जाएगा। अब गाइज ये आपको देखा देखा सा नज़र आएगा। आप बोलिएगा कि सर ये तो x to the power four plus y to the power four के बराबर है, तो गाइज इसके जगह पे हम x to the power four और y to the power four को उठा के रख देंगे। जैसे ही आप रखिएगा ये पार्ट जो है एक दूसरे को कैंसिल कर देगा और ये आ, क्या हो जाएगा, minus two x square y square is equal to minus two. अब गाइज यहाँ से टू से टू भी कैंसिल हो गया, तो x square y square is equal to minus one, तो y square is equal to minus one by x square. अब हम क्या करेंगे, बोथ साइड डिफ्रेंशिएट कर देंगे with respect to x. X के रिस्पेक्ट में क्यों, क्योंकि हमें चाहिए d y by d x. तो अब गाइज वाई स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन आपको पता है two y d y by d x, और इसका डिफ्रेंशिएशन आपको पता है कि क्या होगा कि टू बाई एक्स क्यूब हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, हमें शो करना है, हमें क्या शो करना था, हमें शो करना था कि x cube y is equal into d y by d x is equal to one. Just guys सारा चीज़ हमको मिल चुका है। हम इस एक्स क्यूब को उठा के इधर फेंकेंगे और टू से टू कैंसिल होगा, तो x cube y d y by d x is equal to one आपको आंसर मिल जाएगा। तो गाइज वीडियो को सब्सक्राइब करना, लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।